एक बार की बात है, एक गाव में एक गरीब परिवार रहता था, परिवार में माता-पिता और उनका एक लौता बेटा था, माता-पिता बहुत महनत करते थे, ताकि उनका बेटा अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके और एक अच्छा इंसान बन सके, बेटा बहुत होशियार और उसने अपनी पढ़ाई में बहुत मेहनत की, वह हमेशा अपनी कक्षा में पहले स्थान पर आता था, उसके माता-पिता उस पर बहुत गर्व करते थे, जब बेटा बड़ा हुआ तो वह शहर में नौकरी करने चला गया, उसने एक अच्छी कमपनी में नौकरी पाली और बहुत जल्द ही वह अपने क्षेत्र में सफल हो गया, वह एक बड़े घर में रहने लगा और महंगी गाड़ी चलाने लगा, लेकिन अपने माता-पिता को वह भूल गया, वह उन्हें महीने में एक बार भी फोन नहीं करता था, वह कभी भी गाव नहीं जाता था, और नही उन्हें कभी मिलता था एक दिन बेटे के माता-पिता बीमार हो गए वे इतने बीमार थे कि वे बिस्तर से उठ भी नहीं सकते थे एक दिन उसकी बेहन ने उसे फोन किया और उससे मदद मांगी लेकिन बेटे ने मदद करने से मना कर दिया उसने कहा कि वह बहुत व्यस्थ है और उसके पास समय नहीं है उसकी बहन ने यह भी कहा कि उसके माता-पिता बूढ़े हो गए हैं और अब वह कोई काम नहीं कर सकते हैं इसलिए उनकी देखभाल करना भाई आपकी जिम्मेदारी है लेकिन भाई ने साफ मना कर दिया बेटी बहुत दुखी हुई उसने अपने माता-पिता की देखभाल अकेले ही की लेकिन वह बहुत गरीब थी और वह अपने माता-पिता का अच्छे से इलाज नहीं करवा सकती थी कुछ दिनों बाद बेटे की मां का निधन हो गया बेटे को इस बात की जानकारी भी नहीं हुई जब उसे अपनी मां के निधन के बारे में पता चला तो वह बहुत दुखी हुआ लेकिन उसने अपनी बहन को यह भी नहीं बताया कि वह अपनी मा के अंतिम संसकार में आ रहा है कुछ सालों बाद बेटे के पिता जी का भी निधन हो गया बेटे ने तब भी अपनी बेहन को यह नहीं बताया कि वह अपने पिता जी के अंतिम संसकार में आ रहा है बेटे की बेहन बहुत दुखी और गुस्से में थी उसने अपने भाई को बहुत बुरा भला कहा उसने कहा कि वह अपने माता पिता को भूल गया है और वह एक बहुत ही स्वार्थी इंसान है बेटा अपनी बेहन की बातें सुनकर शर्मिंदा हुआ उसने महसूस किया कि उसने बहुत बड़ी गलती की है उसने अपनी बेहन से माफी मांगी और कहा कि वह अपने माता पिता को कभी नहीं भूलेगा और वह उनकी हमेशा इज़त करेगा बेटा गाव आया और अपने माता पिता की समाधी पर गया उसने अपनी माता पिता से माफी मांगी और कहा कि वह उन्हें कभी नहीं भूलेगा उस दिन से बेटा अपने माता पिता की हमेशा इज़त करता है हाँ, अपने माता पिता को कभी नहीं भूलता है और वह उनकी यादों को हमेशा याद करके रोता है इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती कि हमें हमेशा अपने माता-पिता का सम्मान करना चाहिए और उनकी देखभाल करनी चाहिए वे ही हैं जिन्होंने हमें जन्म दिया है और प्यार और देखभाल के साथ हमारा पालन पोशν किया है हमें उनके बलिदानों को कभी नहीं भूलना चाहिए और सदैव उनके प्रतिकृतज रहना चाहिए अगर आपने वीडियो से कुछ सीखा है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेर करें